तो बाकी लोग दिन भर पुतला जलाएं, चिल्लाएं, गाली दें, उनको कोई कुछ कहने वाला नहीं। हमने एक गीत गा दिया विशाल भैया ने तो धमकियाँ आने लगी, क्यों भाई उनके ऊपर भी FIR करो जो रोज रोज पुतला जला रहे हैं। अभी दशहरा में तुम्हारे मोदी, योगी, अमित शाह का पुतला जलाया गया। हमारे महापुरुषों के मिशन को सबसे ज़्यादा कमज़ोर करने वाले हमारे संगठन के लोग हैं। उन्होंने, मनुवादियों ने हमें केवल छः हज़ार सात सौ तिरालीस जाति में बांटा था, लेकिन इन संगठन वालों ने तो हमें लाखों संगठन में बांट दिया है, टुकड़े टुकड़े में कर दिया, टुकड़े टुकड़े में कर दिया। एक बहुत ही तेज रफ्तार से नदी आ रही थी हमारे इस मनुवादियों के खिलाफ लड़ने के लिए। उस नदी में हमारे ही लोगों ने, अपने ही लोगों ने संगठन बना बना करके छोटी छोटी नहर निकाल दी। जान में जोखिम में डाल करके मिशनरी कलाकार महापुरुषों के गीत को गाते हैं। धंधा करना रहता, पैसा कमाना रहता तो हम कुछ भी गा सकते हैं, ढोंग पाखंड, देवी गीत, बोल बम कुछ भी गा सकते हैं, ठीक है। मेरा बस कहना यह है कि आज आग लगाया गया है, कल कुछ भी हो सकता है किसी के साथ। कोई दस हज़ार अपना लेकर के इधर चल रहा है, कोई अपना बीस हज़ार संगठन का आदमी लेकर के इधर चल रहा है, कोई एक लाख का बड़ा संगठन है तो एक लाख की संख्या में इधर चल रहा है, कोई इक्कीस हज़ार की संख्या लेकर के इधर चल रहा है। वो अपने आप को बेटर बताने में कोशिश में लगा है कि मैं सबसे बेस्ट हूँ, मेरा संगठन सुपर है। सारे लोग अपने आप को बेटर प्रस्तुत करने में लगे हुए हैं, कोई मिशन नहीं चला रहा है। सारे लोग अपने आप को एक दूसरे से बेटर प्रस्तुत करने के लिए लगे हुए हैं कि मेरा संगठन बढ़िया है, मैं बढ़िया हूँ, मेरी विचारधारा बढ़िया है, मैं बाबा साहेब के मिशन को बढ़ा रहा हूँ। ऐसे कुछ नहीं होने वाला है। आप लोग ऐसे ही बटे रहेंगे, छिटाए रहेंगे, छिटाए रहिए। सभी साथियों को क्रांतिकारी जय भीम। मैं रवि राज बौद्ध, गाजीपुर यूपी से, और ज़्यादा से ज़्यादा साथी जुड़ें, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सबसे पहली बात, आप लोग जानते हैं कि कुछ दिनों से लगातार आडियो वायरल हो रही है यूट्यूब पर, फेसबुक पर। आदरणीय राष्ट्रीय मिशन गायक विशाल गाजीपुरी व सपना बौद्ध जी को लगातार लोग फ़ोन करके परेशान कर रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं, क्योंकि उन्होंने एक गीत गाया था, आया देश विक्रेता, और इस गीत को लेकर के उनके नंबर पर लगातार अलग अलग नंबरों से, अलग अलग जगहों से फ़ोन आ रहे हैं और उनको परेशान किया जा रहा है, धमकियां दी जा रही हैं, गाना छुड़वाने की धमकी दी जा रही है, मारने की धमकी दी जा रही है, थप्पड़ मारने की, FIR करने की, मुकदमा करने की, तमाम प्रकार की। आप सारे आडियो सुने होंगे, यूट्यूब पर क्लियर किया गया है, नहीं सुने तो सुन लीजिएगा जा कर के। मेरे चैनल पे भी है, उनके चैनल पे भी है। और रात को दो बजे उनके स्टूडियो नोनहरा बाजार गाजीपुर, रात को दो बजे अब अज्ञात लोगों ने जला दिया है पोस्टर वोस्टर को, बाबा साहेब के जो नाम से लिखा गया था जय भीम रिकॉर्डिंग स्टूडियो, उसको जला दिया गया है। और पुलिस को बुलाने के बाद पुलिस FIR लिखने से मना कर रही है और पुलिस का कहना है कि मोदी के खिलाफ क्यों गाए गाना। तो मैं आप सभी से यही अपील करना चाहता हूँ, आज सुबह दस बजे नोनहरा बाजार गाजीपुर पहुँच करके ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में और थाने पर आदरणीय विशाल गाजीपुरी जी का साथ देते हुए FIR दर्ज करवाने की कृपया करें। आप लोग पहुँचे, उनको सपोर्ट करें, आप सभी के सहयोग की ज़रूरत है। और साथ ही साथ सभी सभी मिशनरी कलाकारों से, गायकों से मैं ये निवेदन करता हूँ, सलाह देता हूँ कि आप लोग सावधान रहें, सतर्क रहने की ज़रूरत है। इस सरकार में कुछ भी हो सकता है, कुछ भी, इसलिए आप लोग सतर्क रहें, सावधानी से रहें, सुरक्षित रहें। और आज सुबह दस बजे पहुंचकर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में नज़दीकी साथी, दूर के साथी, जो लोग पहुंच सकते हैं पहुंचें। मैं तो बिहार में हूं, नहीं आ पाऊँगा। आप लोग पहुँचें और आदरणीय विशाल भैया के साथ थाने पर जा कर के नोनहरा और FIR लिखवाने का काम करें अज्ञात लोगों के खिलाफ जिन्होंने ये घिनौनी हरकत की है। आप लोग ज़रूर पहुँचें और उन्हें सुरक्षा मुहैया कराएं। ये बात शेयर करने के लिए आप सभी के बीच में मैं ये लाइव हूँ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आखिर लगा लाखों लोग इस देश में, करोड़ों लोग मोदी के खिलाफ बोल रहे हैं, योगी के खिलाफ बोल रहे हैं। कन्हैया कुमार हुए, बिहार का वो एक विनय दुबे हुए, बहुत सारे लोग हैं जो मोदी के खिलाफ बोलते हैं। क्यों नहीं बोलेंगे भाई, हम आम जनता हैं, हम पब्लिक हैं, हमारी सेवा के लिए ये ये नेता बनाए गए हैं। थाना, पुलिस, मुकदमा, कोर्ट कचहरी पब्लिक की सेवा के लिए बनाया गया है, हमारे साथ न्याय करने के लिए बनाया गया है, हमारी रक्षा करने के लिए, सुरक्षा करने के लिए। अगर कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी होगी तो हम आवाज़ उठा सकते हैं, संवैधानिक अधिकार है हमें। तो बाकी लोग दिन भर पुतला जलाएं, चिल्लाएं, गाली दें, उनको कोई कुछ करने वाला नहीं। हमने एक गीत गा दिया विशाल भैया ने तो धमकियाँ आने लगी। क्यों भाई, उनके ऊपर भी FIR करो जो रोज रोज पुतला जला रहे हैं। अभी दशहरा में तुम्हारे मोदी, योगी, अमित शाह का पुतला जलाया गया, पूरा देश प्राइवेट हो गया, निजीकरण कर दिया गया, हवाई अड्डा, रेलवे, लाल किला, बिजली, सब कुछ, स्कूल, विद्यालय, यूनिवर्सिटीज बड़ी बड़ी। और भैया कह रहे हो कि क्या प्राइवेट हुआ है, और गीत गा दिए तो इतनी तुमको चिढ़ हो गई। लो, लोग रोज लाखों लोग गाली दे रहे हैं मीडिया के सामने आकर के तुम्हारे योगी मोदी को। साथियों, एक होने की ज़रूरत है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, पहुँचें दस बजे तक आज सुबह पहुँच पा रहे हैं अगर आप तो पहुँचे आदरणीय विशाल जी की स्टूडियो पर, नोनहरा बाजार गाजीपुर, कठवा मोड़ जाने के बाद आप वहाँ से जा सकते हैं।
तो आप लोग पहुँचे और दोषियों के खिलाफ अज्ञात जो भी ये लोग हैं उनके खिलाफ FIR दर्ज करवाई जाए। जो लोग रात को ऐसा काम किए हैं, आज आज आग लगाए हैं, कल कुछ भी हो सकता है भाई। और बहुजन समाज के सभी संगठन के लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, अपील है, चाहे जितने भी संगठन हो, आप लोगों ने तो मिशन को कमज़ोर कर ही दिया है बाबा साहेब के और मान्यवर कांशीराम साहब के। हमारे महापुरुषों के मिशन को सबसे ज़्यादा कमज़ोर करने वाले हमारे संगठन के लोग हैं। उन्होंने, मनुवादियों ने हमें केवल छः हज़ार सात सौ तिरालीस जाति में बांटा था, लेकिन इन संगठन वालों ने तो हमें लाखों संगठनों में बांट दिया है, टुकड़े टुकड़े में कर दिया, टुकड़े टुकड़े में कर दिया। एक बहुत ही तेज रफ्तार से नदी आ रही थी हमारे इस मनुवादियों के खिलाफ लड़ने के लिए। उस नदी में हमारे ही लोगों ने, अपने ही लोगों ने संगठन बना बना करके छोटी छोटी नहर निकाल दी और पानी की धारा को कमज़ोर कर दिया। ये पानी की धारा लाखों संगठन के रूप में बह रही है आज। हमारे जो मुख्य विचारधारा थी महापुरुषों की, वो धारा कमज़ोर हो चुकी है। तो मैं इन संगठन के सभी लोगों से कहना चाहता हूँ कि आप सुरक्षा दें, कलाकारों का सम्मान करें, कलाकारों का सम्मान करें और उनका सपोर्ट करें। जान में जोखिम में डाल करके मिशनरी कलाकार महापुरुषों के गीत को गाते हैं। धंधा करना रहता, पैसा कमाना रहता तो हम कुछ भी गा सकते हैं, ढोंग पाखंड देवी गीत बोल बम कुछ भी गा सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता दूं, आप लोगों को शायद बुरा लगे, चाहे किसी भी संगठन के लोग मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, बात करनी होगी फ़ोन करिएगा। मैं बता दे रहा हूँ, पहले भी संगठन थे, बहुत पहले से भी संगठन थे, लेकिन हम गीत संगीत के माध्यम से कलाकार, चाहे कोई भी छोटा बड़ा कलाकार हो, हम अपनी बात को उन लोगों तक पहुंचा पाए हैं, बाबा साहेब को उन लोगों तक पहुंचा पाए हैं, तथागत बुद्ध को, जो आदिवासी समाज के लोग हैं, जो पहाड़ों में जंगलों में रहते हैं, जिनके पास आप कहाँ तक कार्यक्रम करते हैं, शहरों में करते हैं, गाँवों में करते हैं, बाज़ारों में करते हैं, और आपके प्रोग्राम में कितना भी बड़ा आप मंच लगा लीजिए, आपके प्रोग्राम में वही लोग पहुँचते हैं जो शिक्षित हैं, जो बाबा साहेब को जान चुके हैं, जो मिशन को समझ चुके हैं, अपना तेल किराया लगा करके जाते हैं। लेकिन हम गीत संगीत के माध्यम से वहाँ तक पहुँचाए हैं बाबा साहेब और महापुरुषों को, जहाँ पे कोई नहीं पहुँच सकता, वहाँ मोबाइल के माध्यम से हम लोग पहुँचाए हैं। इस बात को आप नकार नहीं सकते हैं, आप हमें नचनिया कहते हैं। अभी फ़िलहाल मैं इस मुद्दे पे बात नहीं करना चाहता। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आदरणीय विशाल गाजीपुरी और सपना बौद्ध को सपोर्ट करें। कुछ दिन मुझे भी पहले ऐसी धमकी मिली थी, आनंद बंधु इंजीनियर को मिली थी, मोनू सिंह अंबेडकर को मिली थी, FIR भी हुआ था उनके खिलाफ। तो ऐसा कब तक होगा? आप लोग खुल करके सपोर्ट करें, कलाकारों का सम्मान करें और उनका साथ दें। आज सुबह दस बजे तक जो साथी पहुँच पहुँच पा रहे हैं पहुँचें और आदरणीय विशाल गाजीपुरी और सपना बौद्ध जी का सहयोग करें और उन दोषियों के खिलाफ FIR लिखवाने की कृपा करें।
उनको सपोर्ट कीजिएगा।
अगर मेरी बात किसी को बुरी लगी हो तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि मैंने बुरा कहा ही नहीं, बस तीखा कहा है, मैंने सच्चाई कही है। और यही सच्चाई है। हमारी जो तेज धारा आ रही थी ना मनुवादियों से लड़ने के लिए, विचारधारा जो हमारे महापुरुषों की, उस धारा को अपने ही लोगों ने छोटी छोटी नहर खोद खोद के, खोद खोद करके, खोद खोद करके और उसकी धारा को कमज़ोर कर दिया।
हाँ और
केवल मनुवादी ही दोषी नहीं है, अपने ही भी दोषी हैं। किशोर क्रांति जी मेरा नंबर लिख दीजिए, लिख लीजिए, तिरसठ ज़ीरो तिहत्तर संतावन ज़ीरो छाछठ, या फिर आप अपना नंबर लिखिए, मैं फ़ोन करता हूँ आपको, आप बात कर सकते हैं किसी भी मुद्दे पर। मैं घबरा नहीं रहा हूँ साथियों, बस मेरा बस कहना यह है कि आज आग लगाया गया है, कल कुछ भी हो सकता है किसी के साथ, तो इसलिए मैं लाइव आया हूँ, इस बात को रखा हूँ कि कुछ भी हो सकता है किसी के साथ भी, और एक के साथ अगर कुछ हो गया तो फिर उसका परिणाम आप लोग जानते हैं क्या होगा। इसलिए आप लोग सपोर्ट करें कलाकारों को खुल करके। मान्यवर कांशीराम साहब ने भी कहा था कि जो वक्ता दो घंटे में एक घंटे में अपनी बात को पब्लिक को नहीं समझा सकता, वो कलाकार दस मिनट में समझा सकता है अपनी बात को। बिंदेश बिंदेश्वरी भारती लहर, भैया बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। बाबा साहेब ने कहा था सारे संगठन बोलते हैं शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो। बाबा साहेब का नारा लेकर के चलते हैं, तीन नारा। लेकिन शिक्षित भी हैं, संघर्ष भी कर रहे हैं, संगठित नहीं है, कोई भी हो। शिक्षित भी हैं, संघर्ष भी कर रहे हैं, लेकिन संगठित नहीं है। कोई दस हजार अपना लेकर के इधर चल रहा है, कोई अपना बीस हजार संगठन का आदमी लेकर के इधर चल रहा है, कोई एक लाख का बड़ा संगठन है तो एक लाख की संख्या में इधर चल रहा है, कोई इक्कीस हजार की संख्या लेकर के इधर चल रहा है। वो अपने आप को बेटर बताने में कोशिश में लगा है कि मैं सबसे बेस्ट हूँ, मेरा संगठन सुपर है। वो उधर बता रहा है मेरा संगठन सुपर है, बाबा साहेब अमर रहे, मान्यवर कांशीराम अमर रहे। ये साहब अपने तरफ चार हजार लेकर के चलेंगे, कहेंगे मेरा मेरे जो संगठन है वो एक बिल्कुल महापुरुषों की विचारधारा पर है, एकदम मेरा ही संगठन बढ़िया है, मेरे ही संगठन से जुड़ी है। सारे लोग अपने आप को बेटर प्रस्तुत करने में लगे हुए हैं, कोई मिशन नहीं चला रहा है। सारे लोग अपने आप को एक दूसरे से बेटर प्रस्तुत करने के लिए लगे हुए हैं कि मेरा संगठन बढ़िया है, मैं बढ़िया हूँ, मेरी विचारधारा बढ़िया है, मैं बाबा साहेब के मिशन को बढ़ा रहा हूँ। ऐसे कुछ नहीं होने वाला है। आप लोग ऐसे ही बटे रहेंगे, छिटाए रहेंगे, छिटाए रहिए, ठीक है, छिटाए रहिए ऐसे ही, अपने आप को बेटर प्रस्तुत करने में लगे रहिए कि मैं बढ़िया हूँ, मेरा संगठन बढ़िया है।
अब तो हमको लग रहा है मिशन बचा ही नहीं है। अब से भी एक होने की ज़रूरत है। मैं बहुत बड़ा ज्ञानी नहीं हूँ, बहुत बड़ा मिशनरी भी नहीं हूँ, मैं बहुत बड़ा ज्ञाता भी नहीं हूँ, विद्वान भी नहीं हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा जानकारी भी नहीं है, लेकिन जितनी समझ है उतनी तो समझ है कि अपने ही लोग कमज़ोर किए हैं हमारे महापुरुषों के मिशन को।
ना देर तक।
और हम संगठित नहीं है, हज़ारों संगठन में है, इसी बात का फ़ायदा उठाया जा रहा है इस देश में। ठीक है, फिलहाल अभी मैं यही चाहूँगा कि आप लोग नोनहरा बाजार पहुँचे अधिक से अधिक संख्या में दस बजे तक। विशाल गाजीपुरी भैया का सहयोग करिए, सपोर्ट करिए, FIR लिखवाने का प्रयास करिए, लिखवाइए और प्रशासन से मांग करिए कि उनको सुरक्षा दे। आज पोस्टर जलाया गया, कल कुछ भी हो सकता है। कुछ दिन पहले लॉकडाउन में मुझे भी धमकी मिली थी, लेकिन मैंने उस बात को छिपा दिया, पब्लिश नहीं किया। हम दो चार लोग मिल करके आपस में समझ समझ लिए। आदरणीय बहुत बहुत धन्यवाद समता आवाज़ टीवी दिल्ली को, मनोज अंतानी सर को, उन्होंने हेल्प किया और सबसे ज़्यादा मेरी मदद की आदरणीय जे के आज़ाद आजमगढ़ से, युवा बसपा नेता हैं जे के आज़ाद, जो कि मेरे भैया के साले साहब भी हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, लखनऊ में ही रहते हैं। उन्होंने उस धर्मा ठाकुर का जो व्यक्ति फ़ोन किया था उसको बात किए और काफ़ी अच्छे से समझाए, उसको समझ में आ गई उसकी औकात। फिर इस मैंने इस मैटर को दबा दिया, पब्लिश नहीं किया। लेकिन अभी मैं जब देखा हूँ कि कई लोगों के साथ ऐसा हो चुका है तो मुझे पब्लिश करना पड़ा है सावधानी के लिए कि हमारे कलाकार सावधान रहें।